बिलासपुर संभाग का अगला जिला है Janjgir-Champa. इससे पहले हम लोगों ने गौरेला पेंड्रा मरवाही, मुंगेली और बिलासपुर ये तीन जिला कवर किया था और आज हम लोग देखने वाले हैं Janjgir-Champa को। और इससे पहले वाले वीडियोस अभी तक आप लोग नहीं देखे हो तो जाकर के प्लेलिस्ट में चेक करो, वहाँ सारे वीडियोस आपको एक साथ मिल जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमको Janjgir-Champa का इस प्रकार से मैप बनाना है, ये कुछ इस तरह से। और इसके बाद यहाँ जो नेशनल हाईवे उनको बनाना है। और इसके ये ऊपर साइड है कोरबा और इस साइड है रायगढ़, नीचे है बलौदा बाजार और इधर है बिलासपुर। ठीक है, इतना तो सबको पता होगा। देखिए अब इसको यहाँ जो नेशनल हाईवे उनको देखते हैं। तो सबसे पहले आपको बलौदा बाजार में एक नेशनल हाईवे है एन एच एक सौ तीस बी, ठीक, इसको ध्यान में रखना है। ये कुछ इस तरह से नेशनल हाईवे एक सौ तीस बी। और इसके बाद जो Janjgir-Champa में है उसको देखते हैं। तो देखो ये बिलासपुर, ये बिलासपुर से ये इस प्रकार से नेशनल हाईवे उनचास, ये कुछ इस तरह से है। ठीक है, नेशनल हाईवे उनचास, ये बिलासपुर से Champa और Champa से फिर ये जो नेशनल हाईवे एक सौ तीस बी है इसमें आकर के जुड़ जाता है। कहाँ है? बलौदा बाजार में। और इसके अलावा जो नेशनल हाईवे एक सौ तीस बी है यहाँ से यहाँ तक तो है ही, इसके अलावा यहाँ से यहाँ तक भी है। ठीक है, मतलब ये सारंगढ़ से लेकर के रायगढ़, रायगढ़ से फिर उड़ीसा, ठीक, ये ऐसे। और जैसे कि कोई अगर मैप वगैरह जब देखेंगे आप, जैसे एच आर पब्लिकेशन वगैरह का मैप आप देखेंगे तो आपको डायरेक्ट बिलासपुर से ये सीधा ऐसे दिखेगा रायगढ़ तक। तो आप लोग ऐसा ही बना सकते हो। अगर समझने के लिए सिंपल आपको समझना है कि Janjgir-Champa में कौन सा नेशनल हाईवे है, इतना आपको सिर्फ जानना है तो आप डायरेक्ट ऐसा बना सकते हो। लेकिन वास्तव में जो नेशनल हाईवे ये इसी प्रकार से है। कैसा है ये? ऐसा, ये ऐसा। ठीक है, तो अगर डिटेल में देखना है तो आप ऐसा देखें या फिर आप डायरेक्ट चाहें तो इसको ऐसा भी कर सकते हैं। क्योंकि मैं Janjgir-Champa से हूँ इसलिए थोड़ा सा डिटेल में समझाना ज़रूरी है। और इसके अलावा ठीक है, ये नेशनल हाईवे उनचास था और इसके अलावा यहाँ पे नेशनल हाईवे एक सौ उनचास भी, ये ऐसे। और इसी का एक छोटा सा पार्ट यहाँ पर भी है नेशनल हाईवे एक सौ उनचास बी का। ठीक है, तो ये हुआ, ये दो नेशनल हाईवे यहाँ पे मुख्य रूप से। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं इसको शॉर्टकट में। ये इस प्रकार से ये नेशनल हाईवे उनचास और ये फिर यहाँ से यहाँ, ठीक, सारंगढ़ से रायगढ़ तक, और ये नेशनल हाईवे एक सौ उनचास बी और यहाँ से यहाँ तक इसका छोटा सा एक और पार्ट है। चलिए अब इसके बाद देखते हैं यहाँ जो बहने वाली नदियाँ हैं उनको। तो ये इस प्रकार से ये लीलागर नदी है और ये हसदेव नदी है और यहाँ पे ये मांड नदी है और ये है महानदी, इस प्रकार से। ठीक है, तो देखिए जो लीलागर नदी है ये इस प्रकार से यहाँ पे ये बिलासपुर और ठीक इधर बिलासपुर है और ये Janjgir-Champa. तो बिलासपुर और Janjgir-Champa के बीच में सीमा विभाजक का काम कौन करती है? लीलागर नदी। हमने जब बिलासपुर जिला देखा था तो उसके बारे में हमने बात किया है। और वैसे ही यहाँ पे जो ये जो हसदेव नदी है वो Janjgir Champa को Janjgir से, ठीक है, ये Janjgir और ये Champa, Champa को Janjgir से अलग करती है ये हसदेव नदी। ठीक, ये इस तरह से।
ठीक है, ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे जो महानदी है ये इस तरह से, ये महानदी Janjgir-Champa को बलौदा बाजार से अलग करती है। ठीक है, मतलब बलौदा बाजार और Janjgir-Champa के बीच सीमा विभाजक का काम कौन करती है, ये इस प्रकार से ये महानदी। ठीक है, और देखिए यहाँ पे ये मांड नदी और इधर से ये लात नदी। ठीक, मांड नदी और लात नदी और ये है महानदी, इन तीनों के संगम स्थल पर है चंद्रपुर। ठीक है, चंद्रपुर की विशेषता और आगे हम देखेंगे। यहाँ पे चंद्रहासिनी देवी का मंदिर है। और वैसे ही यहाँ पे देखिए ये महा महानदी, ये महानदी है और ये शिवनाथ नदी, शिवनाथ नदी की सहायक नदी है लीलागर नदी है। ठीक है, ध्यान में रखना ये लीलागर नदी शिवनाथ नदी की सहायक नदी है, आपको महानदी की सहायक नदी नहीं लेना है। तो ये महानदी, ये शिवनाथ नदी, यहाँ पे एक जोंक नदी भी आएगा और ये जोंक नदी, शिवनाथ नदी और महानदी तीनों का जो संगम स्थल है वो शिवरी नारायण। ठीक है, यहाँ पे शिवरी नारायण, तो तीनों का जो संगम स्थल है वो है शिवरी नारायण। ठीक, किसका किसका, शिवनाथ नदी, महानदी और जोंक नदी। ठीक है, तो इस प्रकार से है। और इसके बाद देखते हैं यहाँ जो तहसील है उसको। ठीक है, लगभग नदियों को देख लिया हमने, अब तहसीलों को देखते हैं। तो यहाँ पे टोटल चौदह तहसील हैं और छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा तहसील वाला जिला ये Janjgir-Champa है। ठीक है, सबसे अधिक तहसील कहाँ है, Janjgir-Champa में। तो देखो ये डभरा, ये मालखरौदा, ये सक्ती, बाराद्वार, सारागांव, बम्हनीडीह, जयजयपुर, नवागढ़, शिवरीनारायण, पामगढ़, Janjgir, Champa, बलौदा, अकलतरा। ठीक है, तो यहाँ टोटल चौदह तहसील है, ध्यान में रखिएगा चौदह तहसील है और छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक तहसील वाला ये जिला है। और यहाँ पे अभी जो नवीनतम तहसील बना है वो बाराद्वार, सारागांव और बम्हनीडीह। ठीक, ये तीन तहसील है जो कि अभी नया तहसील बनाया गया। पहले ग्यारह थे, अब तीन और बना तो टोटल टोटल चौदह हो चुका है। ठीक, चौदह तहसील यहाँ पे है Janjgir-Champa में। चलिए अब यहाँ पे जो मंदिर या फिर जो प्रमुख जगह है उनको देखते हैं। तो देखिए ये चंद्रपुर, ठीक, हमने देखा महानदी, मांड नदी और लात नदी तीनों का संगम स्थल है चंद्रपुर। चंद्रपुर में है चंद्रहासिनी देवी का मंदिर। ठीक है, चंद्रहासिनी माता का मंदिर है कहाँ पे, चंद्रपुर में। ठीक है, ये Janjgir-Champa में है। कभी कभी लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि रायगढ़ में है या फिर बलौदा बाजार में, ऐसा कन्फ्यूजन होता है, लेकिन ध्यान में रखिएगा ये इस वाले पॉइंट पे चंद्रपुर में है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे किरारी गाँव, ये किरारी और यहाँ पे गुंजी। ठीक, और जब हम छत्तीसगढ़ के इतिहास पढ़ेंगे तो वहाँ सातवाहन कालीन जो इतिहास उसको पढ़ेंगे तो किरारी का काष्ठ काष्ठ स्तंभ और गुंजी का शिलालेख, ये दो शब्द वहाँ पे आएगा, तो आप ध्यान में रखिएगा कहाँ कहाँ पे है। तो किरारी का काष्ठ स्तंभ जो सातवाहन कालीन जो शासक है उनके बारे में जो जो साक्ष्य है यहीं से मिलता है। ठीक है, किरारी के काष्ठ स्तंभ से और गुंजी का शिलालेख से। जो गुंजी का शिलालेख है उसमें कुमार वरदत्त सिंह, कुमार वरदत्त सिंह जो कि मतलब कि जो सातवाहन कालीन शासक है उसके बारे में जानकारी मिलती है। ठीक, गुंजी का शिलालेख से।
ठीक है, तो ये दोनों को ध्यान में रखना है, गुंजी के शिलालेख और किरारी का काष्ठस्तंभ, दोनों सातवाहनकालीन जगह है। अब देखिए, ठीक है, मतलब दोनों से दोनों जगह से सातवाहनकालीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। गुंजी में दमाऊ धारा है, ठीक है, दमाऊ धारा एक झरना है, बहुत ही फेमस है भी, लोग यहाँ पिकनिक मनाने जाते हैं। तो ये दमाऊ धारा है और यहाँ पे ऋषभ देव जैन तीर्थंकर का साक्ष्य यहाँ से मिला है। ठीक, कहाँ से? गुंजी का शिलालेख से। ठीक है, जो प्रथम तीर्थंकर है ऋषभ देव जैन तीर्थंकर, तो उनका साक्ष्य कहाँ से मिला है? गुंजी के, मतलब गुंजी में। ठीक, गुंजी से इनका यहाँ से साक्ष्य मिला है। और यहाँ पे तुर्री धाम, ठीक है, ये गुंजी से थोड़ा इधर है, तो यहाँ पे तुर्री धाम, यहाँ पे मेला लगता है। ठीक है, तुर्री का मेला बहुत ही फेमस है, वहाँ लोग आ, मतलब मेला घूमने जाते हैं। तो तुर्री का मेला यहाँ पे लगता है। और इसके बाद तो यहाँ पे कुटी घाट, ठीक है, यहाँ पे कुटी घाट का मेला लगता है। और इसमें लोग यहाँ भी कंफ्यूज होते हैं कि ये बिलासपुर में है। ठीक है, लोगों को लगता है कि बिलासपुर में है, लेकिन ये बिलासपुर में नहीं है, ये Janjgir-Champa में आता है। इसको विशेष करके ध्यान में रखिएगा। ठीक, कुटी घाट का मेला कहाँ लगता है? Janjgir-Champa में। ठीक, ये लीलागर नदी के किनारे है, ये इस तरह से। ठीक है, इसको भी ध्यान ध्यान में रखिएगा किस नदी के किनारे लगता है मेला, तो कुटी घाट जो मेला है वो लीलागर नदी के किनारे लगता है। इसके बाद यहाँ पे पीथमपुर, यहाँ पर भी मेला लगता है, पीथमपुर का मेला। ठीक, ये भी बहुत प्रसिद्ध है। और यहाँ पे कलेश्वर महादेव का मंदिर है। और ये जो पीथमपुर है ये इस प्रकार से हसदेव नदी के किनारे, ठीक है, ये हसदेव नदी है, ये कुछ इस प्रकार से ये हसदेव नदी है और इसी किनारे ये पीथमपुर। ठीक है, पीथमपुर ये Champa के पास में है, तो ध्यान में रखिएगा Champa के पास में है और किस नदी के किनारे है? हसदेव नदी के किनारे। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे शिवरी नारायण, ठीक है, शिवरी नारायण को हमने देखा है, शिवनाथ नदी, महानदी और जोंक नदी तीनों का संगम स्थल कौन सा है? शिवरी नारायण। यहाँ पे चंद्रचूड़ महादेव का मंदिर है, ठीक है, चंद्रचूड़ महादेव का मंदिर। और इसके अलावा देखिए शिवरी नारायण में क्या क्या देखते हैं, चंद्रचूड़ महादेव का मंदिर है, सबरी माता का मंदिर है, नर नारायण का मंदिर है, ठीक, नर नारायण मंदिर है, और विष्णु कांची इसको बोलते हैं। ठीक, किसको? शिव, जो शिवरी नारायण है इसको विष्णु कांची बोलते हैं, ध्यान में रखिएगा, इसको बोलते हैं विष्णु कांची शिवरी नारायण को। ठीक, कौन कौन सा मंदिर है? चंद्रचूड़, शिवरी माता का मंदिर और नर नारायण मंदिर। चलिए अब इसके बाद देखते हैं और आगे, यहाँ पे खरौद, ठीक है, शिवरी नारायण के पास में ही यहाँ पे ये खरौद है। खरौद यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें ला, यहाँ लाखा चाउर का मंदिर है, लाखा चाउर का मंदिर यहाँ पे देखो, यहाँ पे ला एक लाख चावल के दाने चढ़ाए जाते हैं, ऐसा मान्यता है और इसीलिए ये प्रसिद्ध है। ठीक है, लाखा चाउर का मंदिर यहाँ पे, और इसको छत्तीसगढ़ का कांसी भी बोलते हैं। किसको? खरौद को। ठीक, छत्तीसगढ़ का कांसी बोलते हैं और लाखा चाउर का मंदिर है। चलिए इसके बाद देखते हैं ये कोटमी सोनार, कोटमी सोनार यहाँ पे मगरमच्छ का पालन किया जाता है। ठीक, इसके बारे में लगभग सभी को पता होगा, मगर मगरमच्छ का पालन कहाँ पे किया जाता है? कोटमी सोनार में। और इसके बाद यहाँ पे दल्हा पहाड़, ठीक, ये दल्हा पहाड़, इसकी इसकी ऊंचाई है सात सौ साठ मीटर। ठीक, सात सौ साठ मीटर इसकी ऊंचाई है।
और इसके बाद यहाँ पे मड़वा ताप विद्युत गृह है, ठीक, यहाँ पे मड़वा ताप विद्युत गृह है। और यहाँ पे के एस के महानदी पावर प्लांट है और यहाँ पे प्रकाश इस्पात संयंत्र है, ठीक। ये तीनों को ध्यान में रखना है, मड़वा ताप विद्युत गृह, प्रकाश इस्पात संयंत्र और के एस के महानदी पावर प्लांट, ठीक, के एस के पावर प्लांट भी बोलते हैं। तो ये तीन चीज़ें हैं यहाँ पे, प्रकाश विद्युत संयंत्र, प्रकाश इस्पात संयंत्र, मड़वा ताप विद्युत गृह और के एस के महानदी पावर प्लांट, ठीक है। अब देखिए इसके बाद ये देखो, ये जो महानदी है ये इस तरह से, इसमें पांच बैराज बनाए गए हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पांचों के पांचों। तो पांच बैराज बनाए गए हैं। यहाँ पे शिवरीनारायण, शिवरीनारायण में बन शिवरीनारायण में बना है शिवरीनारायण बैराज, ये बसंतपुर में बना है बसंतपुर बैराज, यहाँ पे मिरौनी बैराज और यहाँ पे साराडी बैराज, और एक सेकंड रुकिएगा थोड़ा सा, और देखिए यहाँ पे है कलमा बैराज, ठीक है। तो ये पांच बैराज है और पांचों के पांचों Janjgir-Champa जिला में महानदी पर बनाया गया है। जब हम डैम वाला जब चैप्टर पढ़ेंगे तो ये पांचों को और देखेंगे, तो इसमें हम लोग फिर अभी फिलहाल अभी इसको सिर्फ नाम याद रखना है और कहाँ पे इसको हमको ध्यान में रखना है, ठीक। ये शिवरीनारायण, ये बसंतपुर, ये मिरौनी और ये साराडी और ये कलमा बैराज, ठीक है। पांचों के पांचों यहाँ पे ये महानदी पर बनाया गया है और ये सभी कहाँ पे है, Janjgir-Champa में है, ठीक है। इसको आपको गलती से बलौदा बाजार नहीं लेना है, ये Janjgir-Champa में है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद आ, हमने देखा सर्वाधिक तहसील वाला जिला है, यहाँ पे टोटल चौदह तहसील है और सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला भी जिला है Janjgir-Champa. और यहाँ पे दो खनिज पाए जाते हैं, चूना पत्थर, ठीक है, मतलब मुख्य रूप से जो खनिज पाए जाते हैं वो है चूना पत्थर और डोलोमाइट, ठीक। चूना पत्थर और डोलोमाइट यहाँ के मुख्य रूप से ये दो खनिज यहाँ पे पाए जाते हैं। अब देखिए कुछ और छूटा है इसमें, लगभग हमने सभी को देख लिया इसमें, ठीक है। तो ये इस प्रकार से था Janjgir-Champa. एक बार क्विक रिवीजन लेना चाहिए हमको, देखिए तो एक बार एक और देख लेते हैं एक बार थोड़ा सा।